सीजन थ्री के साथ एक कंप्लीट साइकिल हमारा हो चुका है। साइकिल वन सीजन थ्री अभी एंड होने ही वाला है एंड इसके बाद आपको एक नया साइकिल देखने को मिलेगा साइकिल टू एंड उसके अंदर आपको देखने को मिलेगा सीजन फोर। तो इस वीडियो के अंदर हम लोग जानने वाले हैं साइकिल टू सीजन फोर के कंफर्म रिलीज डेट क्या है एंड इस बार Tier Reset भी होने वाला है, तो कौन से टीयर से आप कौन से टीयर के अंदर जाने वाले हो इसके बारे में भी बताऊंगा एंड साथ ही साथ मंथ सेवन का रॉयल पास के रिलीज डेट भी बताऊंगा। तो वीडियो काफी इन्फॉर्मेटिव है, लास्ट तक देखो वीडियो। एंड अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है ऐसे इन्फॉर्मेटिव टॉपिक्स को डेली वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर देना। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम रुद्र, अब देखा RP Information. तो चलिए ज़्यादा ना करके आज का ये वीडियो शुरू करते हैं। मंथ सेवन रॉयल पास का एंडिंग डेट है यहाँ पर सत्रह तारीख को, पर सत्रह तारीख को रॉयल पास लॉक नहीं होने वाला। रॉयल पास लॉक होने वाला है अठारह तारीख को सुबह साढ़े पाँच बजे। यहाँ पर यूटीसी जीरो बोला गया है एंड ये इंडियन टाइम है। अगर आप किसी बाहर कंट्री से वीडियो देख रहे हो तो आप अपने कंट्री के हिसाब से टाइम सेट कर लेना एंड अपने कंट्री के हिसाब से आप नीचे कमेंट के अंदर भी बता सकते हो टाइम, ताकि दूसरे लोगों का हेल्प हो जाए। तो अठारह तारीख सुबह साढ़े पाँच बजे से पहले जो भी रॉयल पास के अंदर आपका काम है उसको आपको कंप्लीट कर लेना है। सबसे पहले जो आरपी पॉइंट्स है उसको आपको यूज कर लेना है रिडीम शॉप के अंदर। चाहे आप आरपी बैचेस परचेस करके रॉयल एडवेंचर खेल सकते हो, क्रिएट ओपनिंग कर सकते हो, जो भी आपका मर्जी है उसको कर लो, क्योंकि इसके बाद आपके जो आरपी पॉइंट्स है वो नेक्स्ट मंथ के अंदर यूज नहीं होने वाले। एंड जो भी आरपी मिशन कार्ड्स है उसको भी आपको यूज कर लेना है, क्योंकि मंथ सेवन के अंदर आरपी मिशन कार्ड भी नहीं जाने वाला। जो भी कार्ड है वो आपको मंथ सिक्स के अंदर ही यूज करना है। एंड जो भी मिशन आपको कंप्लीट करना है सब आप कर सकते हो अठारह तारीख सुबह साढ़े पाँच बजे तक। एंड अठारह तारीख सुबह साढ़े पाँच बजे आपको रॉयल पास लॉक होता हुआ देखने को मिलेगा। तो अभी बात करते हैं रैंक पुशर्स की। तो यहाँ पर जो एंडिंग डेट है सीजन का वो है सत्रह जनवरी को, पर सत्रह जनवरी को भी आप रैंक पुश कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। अठारह जनवरी सुबह साढ़े पाँच बजे तक जितना हो सके आप रैंक पुश कर लो। आपको अगर एस जाना है, कॉन्करर जाना है, आप जा सकते हो। अठारह जनवरी सुबह साढ़े पाँच बजे से लेकर साढ़े सात बजे तक रहने वाला है फ्री टाइम, तब आपका ना प्लस जाएगा ना आपका माइनस जाएगा। एंड अठारह जनवरी सुबह साढ़े पाँच बजे आपको देखने को मिलेगा new season cycle two season three and साथ ही साथ आपको देखने को मिलेगा एक न्यू रॉयल पास मंथ सेवन का। तो अठारह तारीख आने वाला है सुबह साढ़े सात बजे न्यू रॉयल पास, साथ ही साथ एक न्यू सीजन। तो जो भी आपके टीयर है वो रीसेट हो जाएगा, न्यू टीयर रिवॉर्ड्स भी आपको देखने को मिलेगा एंड मंथ सेवन का एक न्यू रॉयल पास भी आपको देखने को मिलेगा। तो अगर आपने टीयर रिवॉर्ड के लीक्स एंड रॉयल पास के लीक्स के ऊपर मेरे वीडियोस नहीं देखे तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक करना, मैं सारे वीडियोस का लिंक वहां पर दे दूंगा। तो अभी बात करते हैं कि किस टाइप से Tier Reset होने वाला है। साइकिल वन के अंदर आप कौन से टीयर के अंदर हो एंड साइकिल टू सीजन फोर के अंदर आप कौन से टीयर के अंदर जाने वाले हो। तो जो लोग साइकिल वन सीजन थ्री के अंदर है ब्रोंज एंड सिल्वर के अंदर, उनके टीयर के अंदर कोई भी हलचल देखने को नहीं मिलेगा, वो जैसे है वैसे ही रहने वाले हैं। अभी बात करते हैं gold two, gold three, gold four and gold five के प्लेयर्स जो साइकिल वन सीजन थ्री के अंदर है वो साइकिल टू सीजन फोर के अंदर जाने वाले हैं गोल्ड फाइव के अंदर। प्लेटिनम फोर फाइव गोल्ड वन के प्लेयर्स जाने वाले हैं गोल्ड फोर के अंदर। प्लेटिनम वन टू थ्री के प्लेयर्स जाने वाले हैं गोल्ड थ्री के अंदर। एंड अभी बात करते हैं डायमंड टीयर की, तो डायमंड टीयर थ्री फोर फाइव के प्लेयर्स जाने वाले हैं गोल्ड टू के अंदर एंड डायमंड वन एंड टू के प्लेयर्स जाने वाले हैं गोल्ड वन के अंदर। क्राउन फोर फाइव के प्लेयर्स जाने वाले हैं प्लेटिनम फाइव के अंदर। क्राउन टू थ्री के प्लेयर्स जाने वाले हैं प्लेटिनम फोर के अंदर। क्राउन वन के प्लेयर्स जाने वाले हैं प्लेटिनम थ्री के अंदर। अभी बात करते हैं एस टीयर की, एस एंड एस मास्टर के अंदर जो भी लोग हैं सी वन एस थ्री के अंदर जिनका रैंक है 4700 से लेके 4800 तक, वो लोग जाने वाले हैं प्लेटिनम 2 के अंदर। अभी बात करते हैं conqueror, ace dominator and ace master की। अगर आप हो 4800 से लेके 5200 पॉइंट के अंदर तो आप लोग प्लेटिनम 1 से नेक्स्ट सीजन को स्टार्ट करने वाले हो। तो ये होने वाले है आपके पूरा का पूरा Tier Reset. तो अभी फिलहाल आप कौन से टीयर के अंदर हो एंड कौन से टीयर के अंदर आप जाने वाले हो नीचे कमेंट के अंदर जरूर बताना। तो ये तो था पूरा का पूरा इन्फॉर्मेशन, पूरा का पूरा डेट एंड timing मैंने आपको बता दिया जो कि कंफर्म है। तो वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट के अंदर जरूर बताना, हो सके तो वीडियो को अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर देना ताकि सबको पता चले एग्जैक्ट timing. तो 1.8 के अंदर जो न्यू अचीवमेंट हमें देखने को मिला है स्पाइडरमैन नो वे होम का, अगर आपने अभी तक कंप्लीट नहीं किया है तो राइट वाला वीडियो ब्लिंक कर रहा है, क्लिक करो एंड जाके देख लो।